हर दोस्तों कैसे हो आपका स्वागत तिरपान स्टेडी सेंटर में आज जो हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ का यानि नौमिक अक्षा के लिए जो है समाजिक विग्यान ये टॉपिक कई मानने में एक्जाम के भी उसे बहुत काफी इंपोटेंट रहेगा क्योंकि इसमें हम कुछी कोशन का विसकर्ष करेंगे जो कि हमारे चैप्टर के अंतरगत होगा ठीक है और ये आपके पुरा करने का समय है तो चलि देखते है हमारा आज पहला कोशन क्या है There is a most important answer. The people of Vastar believe that each villager was given it is a land by the earth. The people of Vastar believe that each villager was given it is a land by the earth. And in return, they look after the earth by making some offerings at each agriculture festival. The most important point that took after the earth by making some offerings at each is an agricultural festival. And second point here, the addition to the earth, they show respect to the spirit of the river, the forest and mountain as well. There is a most important thing here, the respect of the spirit of river, forest and mountain as well. And third point here is a most important also. The sign that each villager knows is where it is a boundary lies their local people. Look after all the natural resource within that is a boundary. There is a third point is a most most important. Since each villager is a now there is a boundary lies local people. Look after all the natural resource within the boundary. And next point is a boundary. And next point is a most important here. If the people from a villager want to take some woods from the forest of another village, they pay a small fee called to the devsari is a dam, dam or man in the exchange. Some villager also protect their forest by engaging a watchman and each household contributes some grain to pay them. And every year there is a big hunt where is the head man or villager is there is an upper gun is a meat of discourse issue of the concern including a forest. देखेखेएजिये यहां पर जो जो जैसे मैंने आपको कहा था कि हमने सिर्फ महुत ही बहुत महत्रपूर्ण को नीच्पूरिशन को ही लेंगे जो एक्जामनर का जो है बहुत काफी फेवरेट रहता है महत्रपूर्ण रहता है तो उसी एके अंतरगत जो हैारा पांचमा कोश्चन भी अपने इंपोर्टेंट को यहां दर्शार आ है कि आखिर इसकी इंपोर्टेंट कैसे हो सकती देखिए वस्तर के आदिवासियों का जीवन कैसी थी जो हम वस्तर आपको पता है इस चैप्टर में हम यह तो जावा जन जावा छेतर की बात करते हैं या वस्तर छेत करता है और यहां पर जो जापानिस अपना इफ्यक्ट डालना चाहता है ठीक है और अंग्रेज जो हर छेतर में अपना कवजा करना चाहते हैं यहां पर कोशन बंड के अंतरगत आता है ठीक है तो यही सब होता है कि बंड को संरक्षित कैसे किया जाए तो जितना बात यहां इस chapter में थी उस सारी कोशनों को जो है मैंने अपने जो है knowledge से उठाने कोशिश किया है और आपका ये knowledge लगाना है कि भाई इस question को हम कैसे लिखे और कैसे जो है इसको अपने लिए संदक्षित करें जो exam तक हमारे लिए काम आ जाए तो ये सोचना आपका काम है मेरा नहीं है तो इसको फटाफट इसको note कर लीजिए जो की बहुत काफी important है और फटाफट इसको दिमांग में बिठा लीजिए क्योंकि मैं जानता हूं कि ये 5-6 question के अंतरगत ही exam में question कोई न कोई बन के आएगा चाहे घुमा के आए चाहे जैसे मरजी आए होगा इसी base पे answer ठीक है तो इस आरे के सारे जो है भूमी प्रिथ्वी नहीं दी है कि यानि उत्यों समस्य है कि यह ढ़ grad क्रिशि ऊत्पाद में कुछंच देकर प्रिथ्वी को देखवाल करते हैं यानि देखा जाय तो लोग उससमें इसमान घुन कुछ चरावा पेढ लेंgoing का प प्रमुक्ह जलक थी साथ साथ नदी, जंगलो और पहारी के आत्माओं के प्रति सम्मान दिखाते थे, यानि या दिवासी लोग जो है नदी को, जंगलो, पहारो की आत्माओं को जो है सम्मान करते थे, पूजा पाट किया करते थे, तो उनकी जीवन इस परकार वो लोग बिताया करते थे, अगर थर्ड पॉइंट की तरफ प्रकास डाले तो यही बात यहां आती है क्योंकि प्रतेख गाउं जो है जनता है कि उसकी सिमा कहां है यानि प्रतेख गाउं जानता था कि उनकी सिमा कहां तक जो है लीमेट है यानि आपको पता है कि आज भी हर छेतर में जो है बॉंडरी बनाई तो और प्रतेक गाउगन vàलों वह जानते थे उनकी सिमा कहां तक तक अस्थानी लोग उस सिमा के भीतर सभी प्रक्राकेति संसादों की देखवाल किया करते थे यहाँ पर छेतर जो गाउए बनता था उस छेतरों को दंड या आदमी नामक छोटा सा सुल्क देना पड़ता था अब सोचिएगा कि देव सारी और दंड या आदमी नामक छोटा सा सुल्क क्या होता है यानि दंड का नाम यही होता है कि आदमी यानि उनको कुछ समय के लिए विक्ति को देना पड़ता था जो कि उनके कारे करने म शक्षम होते थे और उसके बदले में वो लकडियां दिया करते थे देव सारी का मतलब होता है कुछ हद तक जो है उनको कुछ पैसे देने पड़ेंगे कुछ समान देना पड़ेगा अगर उनके जंग्रों में जाके अगर आप लकडी लेते थे तो यानि अपने बॉंडरी से हम विचार करें तो कहते हैं कुछ ग्रामनिये चोकिदारों को जो है नियुक्त करके अपने जंगलों की रक्षा भी किया करते थे अब देखिए यह नहीं था कि यहाँ पर एंग्रेज ही चोकिदारों के नियुक्टी करते थे कि उनके जंगल में कोई दूसरा वेक्ति प्र रक्षा के लिए और परतेग घर उन्हें भुक्तान करने के लिए कुछ अनाज का योगदान देता था जैसे आपने देखा होगा कि सहरों में अगर स्ट्रीट लाइट जलती है चोकिदार लगता है तो उस सोसाइटी से हर एक विक्ति से जो है कुछ न कुछ amount ली जाती है और चोकिदार हो चाहे बिजली आ रही हो जो कुछ भी हो उनकी जो है भरपाई की जाती है सेम कंडिशन उस समय भी था लेकिन उस समय अनाजव क्या योगदान दिया जाता था जो चोकिदार जंगल की रक्षा में निक्त होता था तो ये बात करें तो यही है अंतिम पॉइंट कि हर साल एक बड़ा ही सिकार होता था यानि हर साल एक बहुत बड़े सिकार हो लोग किया करते थे जहां प्रागरण के गाओं के मुखिया मिलते थे और बन सहीत चिंता को मुद्दे पर चर्चा किया करते थे यानि वहां पर जो था एक बहुत बहुत सम्मेलन होता था जहां पर हर एक गाउं के मुखिया आते थे और गाउं के जो condition थी बनों की जो विवस्ता थी इस पर जो है उपनी चिंताओं को व्यक्त किया करता था और इसमें होने वाले सुधारों पर भी विचार विमास किया जाता था तो इस तरह से जो थ इसको जो है आप 100% note down कर लेना क्यों एक्जाम में ऐसे ही कोशन बनते हैं तो इसको आप ignore नहीं करना इग्नोर करोगे अपने पैर पे खुद ही जो है किलहारी मारोगे इसमें हमारा कोई दोस्त नहीं होगा हमने जो कारे करना था कर दिया आपका जो कारे है आप समझोगे आ पुशिश करना ठीक है दोस्तों अपना ध्यान डखना लेकिन ध्यान एवी बात रखना कि जितना हो सके इस वीडियो के दूसरे बच्चे तक पहुचाने में आपने तिरपान इस रिसंटर का help करना है कि अगर अगर